Hello friend, myself Shital, class 10 social science chapter number 2 part 4 में हम देखने वाले हैं ड्रामेटिक आर्ट एंड भवई के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Presenting sanskar with entertainment is the unique feature of India dramatic art. मतलब इंडियन ड्रामेटिक आर्ट जो है उसमें एंटरटेनमेंट के साथ कुछ संस्कार को प्रेजेंट करा जाता है, वो एक हमारा यूनिक फीचर है, इंडियन ड्रामेटिक आर्ट का यूनिक फीचर है। Apart from this, anchor and funny pair of clowns enter entertain audience, मतलब जिसमें जोकर का जोड़ा लोगों को एंटरटेन करने का काम करता है। Natyashastra by Bharat Muni is well known in the in the field of art, जिसमें मतलब इस ड्रामेटिक आर्ट के फील्ड में भरत मुनि द्वारा जो नाट्यशास्त्र है वो कुछ ज़्यादा फेमस है। Dramatic art, writing of drama and performance of drama along with audio, uh, audio visual aids, this trio hold the capacity to entertain the people of all age group. मतलब सारे एज के ग्रुप को एंटरटेनमेंट करना, मतलब जिस ट्रायो होल्ड मतलब dramatic art, writing drama, performance of drama, इन तीनों को मिलके सारे एज के ग्रुप को हम एंटरटेन करते हैं। Dramatic art is an amalgamation of all the arts, मतलब इन सारे आर्ट्स का एकत्रीकरण क्या है, ड्रामेटिक आर्ट है। Describing the Bharat Muni says there is a no book, there is a no sculpture, there is a no knowledge, there is a no deed which is lacking in dramatic art. मतलब क्या कि भरत मुनि कहते हैं कि ये कोई बुक नहीं है, ना कोई स्कल्पचर मतलब मूर्ति बनाने की कला, ना कोई इसमें नॉलेज है, ना कोई ये डीड है जिसकी वजह से ड्रामेटिक आर्ट में कोई कमी रह सके। भरत मुनि का जो फर्स्ट ड्रामा था देवासुर संग्राम, जो संस्कृत लिटरेचर में फेमस था, और ऐसे कई प्रसिद्ध ड्रामे ड्रामाज हमारे पास है जिन्होंने जी मतलब उन्होंने हमें वो बिक्वेत मतलब वसीयत में दिए हैं, जैसे कि काराणाभर, उरुभंगा, दत्तवाक्यम जो महाभारत बेस पर है। Various Kalidas the foremost poet gifted us plays like, मतलब कालिदास जिन्होंने मतलब जो एक कवि है उन्होंने भी हमें कुछ गिफ्टेड दिए, जैसे कि अभिज्ञम, शकुंतलम वगैरह, Vikramorvashiyam and Malik Ginmitran. Apart from above many dramatic came and enrich the dramatic art of Sanskrit literature. मतलब इन सारों ने, इन सारे ड्रामाज ने या सारे इन कविताओं ने हमारे संस्कृत लिटरेचर ड्रामा में बहुत अंदर तक क्या बनाया है? मतलब इन्होंने हमें बहुत ही अंदर से संपन्न बनाया है। The name of Jaishankar Sundari is foremost in the dramatic art of Gujarati. अब ड्रामेट गुजराती के ड्रामेटिक आर्ट की बात करें तो वो जयशंकर सुंदरी है, वो बहुत इसमें फ़ेमस है। इसके साथ साथ अमृत नायक, बापूलाल नायक, दीना पाठक, जयशवंत ठाकर, उपेंद्र त्रिवेदी, प्रवीण जोशी, दीपक घीवाला एक्सेट्रा ये भी ये भी साथ साथ फ़ेमस है। मतलब ये आज भी जाने माने हैं और इन्होंने बहुत ही मतलब ये ड्रामा फ़ील्ड में इन्होंने बहुत ही ग्रेट कंट्रीब्यूशन दिया हुआ है। नेक्स्ट टॉपिक है भवई। अब इसमें कहा गया है कि script writers have said that Bhavai is emotion oriented drama. मतलब जो स्क्रिप्ट राइटर्स होते हैं उन्होंने क्या कहा है कि जो भवई है वो कैसा ड्रामा है जिसमें से इमोशंस क्रिएट हो, और ये स्पेशली ड्रामा है, ड्रामेटिक आर्ट है जो 700 साल पुराना है। This art which has been providing public education along with entertainment at the economical rate. मतलब क्या कि ये आर्ट जो है लोगों को आर्ट के साथ साथ मतलब जिसमें कुछ ना कुछ हमको थीम्स देखने मिलते हैं, जैसे कि पब्लिक एजुकेशन हो गया और इकोनॉमिकल रेट पर एक एंटरटेनमेंट भी देखने मिलता है। It was chiefly perform without curtains with light humour and with the music playing on trumpet. मतलब क्या कि ये जो ड्रामा जो होता है इसको कैसे एंटरटेन किया जाता है, तो बिना कोई पर्दे के, मतलब जिसमें कोई दिखावट नहीं होती और लाइट ह्यूमर मतलब एक मतलब जिसमें ज़्यादा हँसी ना हो, एकदम लाइट ह्यूमर के साथ, मतलब हास्य वृत्ति ना हो इसमें, जिससे कुछ सीखने मिले। मैंने पहले ही कहा कि ये इससे कुछ हमें थीम सीखने को मिलती है, वो हम आगे भी देखेंगे। तो ऐसे ही लाइट ह्यूमर के साथ ट्रम्पेट म्यूज़िक प्लेइंग पर इसको दिखाया जाता है। और नेक्स्ट लाइन क्या कह रही है कि भवई का जो मेन फीचर्स है, मतलब जिसमें जो कैरेक्टर्स होते हैं उनको कैसे डिस्कस किया जाता है, तो Ramdev, Jhanda Jhulan, Kajoda etcetera. Theme of Bhavai include protest against social vice. मतलब क्या कि जो भवई का थीम होता है वो सोशल वाइज मतलब सोशल सामाजिक समाज की जो बुरी आदतें हैं उनको विरोध करने के लिए भी इसमें कुछ थीम्स दिखाई जाती हैं। The characters like Rangla Rangli are use to promote the programme like girls education. मतलब क्या कि जो भवई ड्रामा है उसमें रंगला रंगली का जो कैरेक्टर्स प्ले करते हैं तो वो किस थीम पर बेस होता है, मतलब जिसमें गर्ल्स के एजुकेशंस के बारे में बताया जाता है। फिर साथ ही साथ सेव गर्ल चाइल्ड के बारे में भी बताया जाता है। तो those who perform this Bhavai play trumpet and pray to the goddess by reciting hymns. मतलब मतलब जो कैरेक्टर्स होते हैं इस प्ले भवई प्ले को परफॉर्म करने वाले, तो वो ट्रम्पेट बजाकर मीन्स ऐसा घोषणा करना, चिंघाड़ना, वो बजाकर और फिर भगवान को हिम से प्रे करके स्टार्ट करते हैं।
तो आज की वीडियो में इतना ही। जल्द ही मिलते हैं पार्ट फाइव में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। फ्रेंड्स मैंने आ, मतलब टॉपिक्स को ऐसे दो दो टॉपिक्स को लेकर ही क्यों इस पूरे चैप्टर को डिवाइड किया? Because आप लेसन रीड कर कर के उसका एक्सप्लेनेशन सुन सुन के बोर ना हो जाओ, क्योंकि मुझे पता है ज़्यादा लंबी वीडियो बन गई तो सच में यार बोर लगता है। तो चलिए, आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय।